भारतिय जनता पार्टी के यशस्वी, परीश्रवी, अध्यक्ष्य, भाई अमित साहजी, भारतिय जनता पार्टी के सभी वरिश्ट साथी और प्यारे भाई और बहनों, आज स्वयम मेग राजा भी इस विजयोत्सों में सरीख होने के लिए हमारे बीच है, 2019 लोगसर्भा का जनादेश, हम सब देश वाच्वा के पास, नए भारत के लिए, जनादेश लेने के लिए गए थे, आज हम देख रहे हैं, देश की कोटी कोटी नागरिकों ने इस फकीर की जोली को भर दिया, मैं भारत के एक सो त्रीज करोर नागरिकों का सर जुका करके नमन करता हूँ, लोगतांत्रिक विश्व में दोहजार उन्नीस का यह जो मतदान का सिरफ आखड़ा है, यह अपने आप में लोगतांत्रिक विश्व के इतिहास की सबसे बड़ी घटना है, पूरे विश्व की यह सबसे बड़ी घटना है, बेश आजाद हुआ, इतने लोग सबहा के चुनाव हुए, लेकिन आजादी के बाद, इतने चुनाव होने के बाद, सबसे अधीक मतदान, इस चुनाव में हुआ है, और वो भी, 40-42 दिगरी, गर्मी के बीच में है, ये अपने आप में भारत के मतदाताओं की जागरुपता, लोग तंत्र के प्रती, भारत की प्रतिबद्धता, पुरे बिश्वतों, इस बात को रजिस्टर करना होगा, पुरे बिश्व को, भारत की लोग तंत्रिक शक्ती को पहचान ना होगा, इस अउसर पर मैं, इस लोग तंत्र के उत्सों में, लोग तंत्र के खाती, जिन जिन लोगों ने, बलिदान दिया है, जिन लोग गायल हुए है, उनके परिवार जनों के प्रति, मेरी संबेदना प्रगट करता हूँ, और लोग तंत्र के इतिहास में, लोग तंत्र के लिए मरना, ये मिशाल आने वाली पीजियों को प्रेना देती रहेगी, मैं चुनाव आयोग को, सुरक्षा बलो को, इस लोग तंत्र की उत्सव की व्यवस्ता को समानने वाले, हर किसी को उत्तम तरीके से लोग तंत्र में विश्वाद बनाने वाली रवस्ता देने के लिए, बहुती उत्तम तरीके से चुनाव प्रक्रियाओं को संपन्न कराने के लिए, रगाई पुरवक बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों जब महाभारत का युद्ध हमाप तो हुआ, तब स्री कर्ष्ण से पूछा गया, कि आप किसके पक्ष्ण में थे? मैं समझता हूँ, उस समय महाभारत के काल में, भगवान स्री कर्ष्ण ने जो जबाब दिया था, वो आज 21 सदी में, 2019 के इस चुनाव में, हिंदुस्तान के 130 करोड नागरिकों ने, जनता जनारदन ने, स्री कर्ष्ण के रुप में, जबाब दिया है, आज स्री कर्ष्ण ने जबाब दिया था, कि मैं, किसी के पक्ष्ण में नहीं था, मैं तो सरफ हस्तिनापूर के लिए, हस्तिनापूर के पक्ष्ण में खड़ा था, आज एक सो तीस करो नागरिक, स्री कर्ष्ण के रुप में, भारत के लिए खड़े थे, भारत के लिए बत्तान किया था, आरिसलिए, देश के सामान्य नागरिक के भावना, भारत के उजवल भविष्ण की गारंटी है, इस चुनाव मैं पहले दिन से कह रहा था, ये चुनाव कोई दल नहीं लड़ रहा है, कोई उमीदवार नहीं लड़ रहा है, कोई नेता नहीं लड़ रहा है, ये चुनाव देश की जनता लड़ रही है, जिनके आग कान बन थे उनके लिए मेरी बात समझना मुश्किल था लेकिन आज मेरी वो भावना को जनता जनारदन ने प्रगट कर दिया है और इसलिए अगर कोई विजय हुआ है तो हिंदुस्तान विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो लोगतंत्र विजय हुआ है अगर कोई विजय हुआ है तो जनता जनारदन विजय हुई है और इसलिए हम सभी भारतिय जनता पार्टी के कायर करता हम सभी NDA के साथ ही नम्रता पुर्वक इस वीजय को जन्ता जनार्दन के चर्णों में समर्पित करते हैं इस लोग सभा के चुनाओं में जो विजय हुए हैं उन सभी विजयताओं को मैं रड़य पुर्वक बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और सभी विजय किसी भी दल से जीत करके आये हो किसी भी पार्स्वभूमी से आये हो लेकिन देश के उजवल भविश्य के लिए प्रतिवत्चता के साथ कंदे से कंदा मिला करकर के भारत के उजवल भविश्य के लिए विजय सभी जन सभी प्रतिवी आने वाले दिनों में देश की सेवा करेंगे इस विश्वास के थाथ मैं उन सब को शुब कामनाय देता हूँ चार राज्यों में भी चुनाओ थे औरिशा, आंद्र, सिक्किम, अरुणाचल उन विधान सभाओं में जो प्रतिनी दी चुन करके आए हैं उन उन राज्यों की जनता ने जिन सरकारों को चुना है उनको भी मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ और मैं उनसे भी सरकारों को विश्वाद जलाता हूँ कि भारती जनता पार्टी भारत के समिधान को समर्पित है भारत के समिधान प्रती समर्पित है और फैडरलिजम को समर्पित है और इसलिए इन चीजों को विजय प्राप्त करने वाले लोगों को मैं भी स्वाद दिलाता हूँ कि केंद्र सरकार उन राज्चों की विकास यात्रा में पूरी तरह कंदे से कंदा मिला करके उनके साथ चलेगी जैसे हमारे दिक्जी ने कहा कि भारती जनता पार्टी की करोड़ों कार करता उनके परिश्रम उनका पुर्शाथ इतना गर्व होता है कि जिस दल में हम है उस दल में ऐसे दिल्लार लोग है कोटी कोटी काहर करता सिरफ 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 एकी भाव भारत माता की जैर और कुछ नहीं वेकारता वेभारती जनता पार्टी परिवार का प्रत्यक साथी कोटी कोटी अभिनंदन का अधिकारिय है जिसने निस्वार का प्रताव से लोगतंत्र का जंडा उचा रखते हुए देश के सामाद्रे मानवी की आशा आकांचों की पूर्ती के लिए जी जान से लोगतंत्रिक तरीके से इस पूरे लोगसाई के उत्सव में सरीख हो करके उसकी आन बान शान बढ़ाने में यश्रस्वी भूमी का निभाई है भारतिये जंता पार्टी की विशेष्टा है और विशेष्टा ये है कि हम कभी दो भी हो गए हम कभी दो भी हो गए लेकिन हम कभी अपने मार्गर से बिचनित नहीं हुए आदर्शों को ओजल नहीं होने दिया न रुके न ठके न चुके कभी हम दो हो गए तो भी और आज दोबारा आ गए दो से दोबारा आने तक इस यात्रा में अनेक उतार चड़ाव आए जो थे तब भी निरास नहीं हुए दोबारा आए तो भी ना हमारी नम्रता चोड़ेंगे ना हमारा विवेक चोड़ेंगे ना हमारे आदर्शों को चोड़ेंगे ना हमारे समस्कार को चोड़ेंगे झाल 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 सात्यों अभी हमारे अद्दक जी चुनाव नतीजों की कुछ हाइलाइट बता रहे थे मैं स्वयम आज काफी व्यस्त था उसके कारान चुनाव नतीजों पर मेरा ध्यान नहीं था और इसलिए मुझे पूरी जानकरी भी नहीं है कि कहां क्या हुआ कैसे हुआ लेकिन अद्दक जी ने जो विस्तार के बताया मैं आज रात के बाद समय निकाल करके देखूंगा काज दिन पर क्या क्या हुआ है लेकिन जो अद्दक जी ने बताया ये अपने आप में हिंदुस्तान के पॉलिटिकल पंडितों को उनकी सारी बिश्वी सदी की सोच को छोड़ना पड़ेगा एकिसी सदी है ये नया भारत है ये चुनाव का विज़े कोई कहता है मोदी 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 ये मोदी का विज़े नहीं है ये देश में इमानदारी के लिए तड़कते हुए नागरी की आशा अकांशाओं का विज़े है एकिसी सदी के सपनों को लेकर के चल पड़े नवज़वान का विज़े है ये विज़े आत्म सम्मान आत्म गवरों के साथ एक सोचालई के लिए तरपती हुई उस मा का विज़े है ये विज़े उस बिमार वेक्षी का है जो चार-चार-पांच-पांच सान से पैसो के अभाओं में उपचार नहीं करवा पा रहा था जिसका आज उपचार हो पाया उसके आशिरवाद की विज़े है ये विज़े देश के उनकिसानों की है कि जो पसीना भाँ करके रास्त के पेट भरने के लिए अपने पेट को भी परिशान करते रहता है और खुद जहमत उठाता रहता है ये उसकी विज़े ये उन 40 करोड असंगधित बद्दुरों की विज़े है जिनको पहली बार लेप के लोगों ने विचार बहुत रखे होंगे लेकिन इस देश में कैसी सरकार जिस पर लेप का लेबल तो नहीं है लेकिन 40 करोड लोगों के लिए असंगधित कामधारों के लिए पेंशन योजना लागो करके उनको सम्मान जीवन देने का काम की आए ये उनका ये उनका विज़े है उन बेघर जिन गुजारते गुजारते आज पक के घर में रहने गए है उनका विज़े है और जिनका 2022 तक पक का घर बननाता है उनका विज़े है ये विज़े उन मत्यमबर के परिवार का है कि जो कानून नियमों का पानन करता रहा जो देश की भराई के लिए टैक्स देता रहा लेकिन न उसे कभी सम्मान मिला और नहीं कभी उसको भरोसा हुआ कि जो टैक्स देता है वो सचमुझ में देश के काम आता है क्या पात सान्दा उसने अनुभो किया कि जो दे रहा है वो सही जगा पे जा रहा है सही काम आ रहा है उस मत्यमबर के मन को जो संतोस हुआ है वो संतोस इस चुनाव नतीजों में नजर आ रहा है इमान दारी को जो ताकत मिली है उस ताकत को इस चुनाव ने एक नई स्विक्रुती दी है और इस प्रकार से जो बढ़लाव आया है उस बढ़लाव ने ये परिवर्तन लाया है भाईयो बेनों हमारे देश में ये चुना वैसा हुआ वरना आपने देखा होगा 30 सांट तक लगातार देश में विशे सुप से वैसे ये ड्रामे भाईजी तो लंबे समय से चल देगी एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा प्रिंट आउट एक ऐसा टेग फैशन हो गई थी कुछ भी करो उसको लगा लो आपके गंगास दान करने इसना पुन्य मिल जाता था उस टेग का नाम था और फुरी तरह नकली उस टेग का नाम था सेकुलिरिजम और नारे लगते दे सेकुलर एक हो जाओ सेकुलर एक हो जाओ आपने देखा होगा 2014 से 19 आते आते हैं उस भूरी जमात ने बोलना ही बन कर दिया इस चुनाओं में एक भी राजलितिक दल सेकुलरिजम का इन नकाब पहन करके देश को गुम्रा करने की हिम्मत नहीं कर पाया है ये बेनकाब हो गए दूसरा हिंदुस्तान में कोई चुनाओं ऐसा नहीं गया जिसके केंद्र बिंदु में महंगाई न रही हो ये चुनाओं ऐसा है जहां महंगाई एक भी विरोधी दलने आरोप नहीं लगाया है ये चुनाओं ऐसा है कि जिसमें हिंदुस्तान के पिछले कोई भी चुनाओ ठा लीजिए सब चुनाओं प्रस्टाचार के मुद्दे से रंगे से रंगे गए थे प्रस्टाचार के मुद्दों पर चुनाओं लड़े गए थे प्रफ्ताचार के मुद्दे पर जबाब देने पड़े थे ये पहला चुनाव था जिसमें इस देश का कोई राज़ितिक दल पांच साल के शासन पर प्रफ्ताचार का एक आरोप नहीं लगा पाया चुनाव का एक मुद्दा नहीं भारत के लोक्तंत्र में ये तील चीज़े कॉंस्टन रही है इस चुनाओं में मिसिंग थी और इसलिए पॉलिटिकल पंडितों को समझ नहीं आ रहा था किस तराजू से चीज़ों को तोला जाए भाईयो बैणो इस चुनाओं ने 21 सदी के मजबूत नीव हमारे सामाजिक सारवजनिक राज़ितिक जीवन के लिए निर्मित की है और मैं चाहूंगा कि जो देश का उजबल बने चाहते हैं सरकार कौन बने किसकी बने कौन आए कौन जाए वो तो जनता करता ही करती रहेगी लेकिन भारत के उजबल भविश के लिए देश की एक्ता और अखंडिता के लिए अब भारत ने भारत की जनता ने इस चुनाओं में एक नया नेरेटिव देश के सामने रख दिया है सारे समाज सास्त्रियों को अपनी पुरानी सोच पर पुनर विचार करने के लिए देश के गरीब से गरीब व्यक्ति ने मजबूर कर दिया है और वो क्या है अब इस देश में सिरफ दो जाती बचेगी दो जाती ही रहने वाली है और देश इन दो जाती पर ही केंद्रित होने वाला है ये जाती के नाम पर खेल खेने वालो लोगों को ये बहुत बड़ा प्रहार इस चुनाव में हुआ है और दो जाती है कौन सी अब 21 सबी में भारत में एक जाती है गरीब भारत की एक जाती है गरीब और दूसरी जाती है देश को गरीबी से मुक्त कराने के लिए कुछ ने कुछ अपना योगदान देने वालों की एक वो है जो गरीबी से बाहर आना चाहते है दूसरे वो है जो देश को गरीबी से मुक्त कराना चाहते है ये दो ही जाती है और इसलिए हमें 21 सदी में इन दोनों को ससक्त करना है जो गरीबी से बाहर जिसको लाना है उसको भी ससक्त करना है और गरीबी से बाहर लाने में जो बढ़ चड़ करके मदद कर रहा है उसको भी ताकतवर बनाना है ये दो शक्तियां इस देश पर गरीबी के कलंग को मिता सकती है इस सपने को ले करके हमें चलना है दोस्तों ये चुनाओ इसलिए महत्वपून है कि इसी कालखंड में ये 2019 से 2024 ये पांच साल का कारकार और इतना प्रचंड जनमत प्रचंड मंडे बहुत बड़ी घटा है जी विश्व को अचम्मित करने वाली घटा है पल भर याद कीजिए यही समय है जब मातमा गांदी के 150 वर्थ देश मनाएगा यही समय है जब 2022 में भारत की आज़ादी के 75 साल बनाएगा गांदी 150 और भारत 75 ये हमारे लिए इन पास साल को 1942 से 1947 के साथ हम प्रतिपल जोड करके देखें 1942 से 1947 देश का हर व्यक्ति जो भी करता था आज़ादी के लिए करता था स्कूल छोड देता था आज़ादी के लिए जेल जाता था आज़ादी के लिए खादी पहनता था आज़ादी के लिए जारू लगाता था आज़ादी के लिए बच्चों की पढ़ाई करवाता था आजादी के लिए स्वदेशी का पारण करता था आजादी के लिए 42 से 46 तक 47 तक एक जनांदोलन ने देश को आजादी प्राने में बहुत बड़ी मदद की थे ये 1924, 2019 से 2024 ये कानखन देश की आजादी के सिपाईयों का स्मरन करने का है और देश मासी भी ताय करें कि इन 5 साल का हम 130 करोड लोग उस समय तो जनसंख्या भी इतनी नहीं थी और बड़ी-बड़ी सल्तनत को पराज कर दिया अब हाँ आज हम 130 करोड लोग है अगर हम संकल्प कर लें कि देश को सभी मुसीबतों से मुक्त करना है देश को एक समरत राष्ट की तरफ ले जाना है एक विच्षित भारत बनाकर के साथ लेनी है हमारे करीब से गरीब की सामान ने आवश सकता है उसको पूरन करना है अगर 2019 से 2024 जो स्पिरीट आजादी का था वो स्पिरीट सम्रुद्ध भारत के लिए बन जाए स्वतंत्र भारत का वो स्पिरीट सम्रुद्ध भारत का स्पिरीट बन जाए 2024 के पहले देश को हम नई उचाए यो पर ले जाज़ता है और इसलिए दोस्तों कि इस चुनाव को हमें नमरता से शुकारणा है हम सरकार सरकार तो बहुमत से बनती है और जन्ता ने बना भी दिये लेकिन लोग तंत्र के समस्कार लोग तंत्र का स्पिरीट भारत के संविधान का स्पिरीट हमें इस बात के लिए जिम्मेवारी देता है कि सरकार भले बहुमत से बनती हो लेकिन बेश सर्वमत से चलता है और इसलिए मैं आज सार्वजनी कुर्प से कहता हूँ चुनाओं में क्या हुआ कैसे हुआ कौन बोला क्या बोला मेरे लिए वो बात बिच चुकी है हमें आगे देखना है हमें सब को साथ ले करके चलना है हमारे कोर विरो भी होंगे उनको भी साथ ले के चलना है बेश हीद के लिए चलना है और इतना बड़ा प्रचंड बहुमत के बाद भी पूरी नम्रता के साथ चलना है लोग तंत्र की मर्यादाओं के बीच चलना है संबिदान संबिदान यही हमारा सुप्रीम है उसी के चाया में उसी के हर शब्द के भाव को पकरते हुए हमें चलना है और उस काम में भारती जनता पार्टी का कोई कार करता भी हिंदुस्तान का हर कोई नागरिक भी उसी उमंग और उसा के साथ हमसे जुड़ेगा यह मेरा विश्वास है भाईयो बेनो देश ने हमें बहुत दिया है मैं आज इस पल देश वासियों के सामने भी कुछ कहना चाहता हूँ मैं देश वासियों को विश्वात दिलाना चाहता हूँ कि आपने इस फ़कीर की जोली तो भर दी मेरे प्यारे देश वासियों आपने इस फ़कीर की जोली भर दी है बड़ी आजसा अपेक्षा के साथ भरिये मैं जानता हूँ आपकी आशा, आकांशा, आपके सपने, आपके संकल्प बहुत कुछ इसके साथ जुड़ा हुआ है मैं इसकी भरिभाति इस गंवीरता को समझता हूँ लेकिन मैं देश को कहूँगा कि आपने 2014 में मुझे जाजा जानते नहीं थे लेकिन आपने फ़रोसा किया 2019 में आपने मुझे जादा जानने के बाद उसमें और जादा ताकत करे मैं इसके पीछे की भावना को भली भाति समझता हूँ मैं भली भाति समझता हूँ जैसे अमीद भाव कह रहे थे गए बहुत वर्षों के बाद एक चुनी हुई सरकार दूसरी बार पूर्ण पहुमत से और पहले से अधिक ताकत के साथ जीत कर गये इसका मतलब देश की जनता का कितना भरोसा है और भरोसा जैसे बढ़ता है जिम्मेवारी और ज़्यादा बढ़ती है और इसलिए मैं देश्वास्यों को कहना चाहूँगा कि आपने मैं जो दाइत्व दिया है हमारे एंडिये के सब साथियों ने जो हमें समर्थन दिया है एंडिये के साथियों ने भी मिल करके पूरी महनत की है तब जाकर के मैं देश्वास्यों से आज जरूर कहना चाहूँगा और इसे मेरा भादा मानिए मेरा संकल्प मानिए मेरा समर्पर मानिए मेरी प्रदिवत्ता मानिए लेकि मैं जरूर कहूँगा कि आपने फिर से जो मिझे काम दिया है आने वाले दिनों में भी मैं आने वाले दिनों में आने वाले दिनों में बद इरादे से बद नियत से कोई काम नहीं करूंगा काम करते करते गलती हो सकती है लेकिन बद इरादे से बद नियत से मैं कोई काम नहीं करूंगा दूसरा दूसरा दे स्वासिया आपने मुझे इतना बड़ा फरोसा इतनी बड़ी जिम्मेवारी दी है तब मैं दे स्वासियों को फिर से कहूंगा कि मैं मेरे लिए कुछ नहीं करूंगा और तीसरी बार मैं सार्व जनीक रूप से कहना चाहूंगा और तीसरी बार मेरे समय का पल पल मेरे शरीर का कन कन सिर्फ और सिर्फ बेश वासियों के लिए मेरे दे स्वासियों के आप जब भी मेरा मुल्यांकन करें इन तीन तराजू पर जुरूर मुझे कस्ते रहना कभी कोई कमी रह जाए तो मुझे कोस्ते रहना लेकिन मैं दे स्वासियों के भी स्वास दिलाता हूँ कि मैं सार्व जनित उप से जो बाते बताता हूँ उसको जीने के लिए भरपूर प्रयास करूँगा मैं आज हमारे राश्टिय अद्श उनकी पुरी टीम राज्यों की अधिक्ष राज्यों की टीम भार्टी के पन्ना प्रमुक तक के लोग कुछ लोग पन्ना प्रमुक की बड़ी मजाग उडाते रहते निकि उसली पन्ना प्रमुक की ताकत क्या होती है वो आई स्चुनाऊ में पता चल गए पन्ना प्रमुग से लेकर के राश्चर ये प्रमुग तक इन लक्षावधी काहर करताओं को उनके परिशम को उनकी प्रतिवत्ता को एक बार रज़य से बहुत बहुत आभेननन करता हूँ बहुत बहुत रहनेवाद करता हूँ रहनेवाद मैंने साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की बंदे भंदे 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 भंदे